Hello cyber worms, welcome back. मैं हूं अनिल यादव और आप देख रहे हैं cyber guard powered by NeatRoots.
और आज के इस वीडियो के अंदर हम देखने वाले हैं कि कैसे आप Shell GPT को अपने Kali Linux के अंदर इंस्टॉल कर सकते हैं, या फिर मान लो कि कैसे आप OpenAI की मदद से हैकिंग कर सकते हैं, उसके बारे में सारी चीज़ें आज मैं इस वीडियो के अंदर आपको एक्सप्लेन करने वाला हूं। So without making any delay let's continue. So guys, OpenAI को इंस्टॉल करना बहुत ही इजी है। इसके लिए आपको सिंपली आ जाना है अपने टर्मिनल के ऊपर और फिर यहाँ पर आपको कमांड डालना है sudo python hyphen m pip install shell, उसके बाद इंटर कर देना है और फिर अपना पासवर्ड दे देना है। सो गाइस, यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा Shell GPT install हो चुका है। वैसे ये पाइथन बेस्ड है, इसीलिए इसको इंस्टॉल करना बहुत ही इजी है। और फिर अब हम चेक कर लेते हैं कि इसकी मदद से हम क्या-क्या चीज़ें कर सकते हैं। तो उसके लिए हम यहाँ पर हाइफन हाइफन हेल्प कमांड ही डालेंगे। अगर आपने मेरी पुरानी वीडियो देखी है तो वहाँ पर भी मैं ऐसा ही करता हूँ, यही कमांड डाल करके सारे टूल्स के बारे में चेक करता हूँ। तो यहाँ पर भी हम वही करने वाले हैं। तो यहाँ पर मैं सिंपली टाइप करता हूँ S G P T hyphen hyphen help और फिर हम इसको इंटर कर देते हैं। तो यहाँ पर अगर आप अपने Kali Linux के अंदर इसको इंस्टॉल करेंगे और स्टार्टिंग में जब आप यहाँ पर ये कमांड डालेंगे तो यहाँ पर आपको ऑप्शन आएगा इंटर API की, तो वहां पर आपको OpenAI की API की डालनी पड़ेगी। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, सिंपली इसको मिनिमाइज कर देते हैं, ब्राउजर में जाएंगे और यहाँ पर हम सर्च कर देंगे OpenAI API की, इंटर कर देंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं स्टार्टिंग में ही आपको लिंक मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक करना है और फिर ये आपको रेंडर कर देगा OpenAI API की के HTML page पर। तो यहाँ पर आपको साइन अप करना है। सो गाइस, यहाँ पर आने के बाद आपको अपना मेल डालना है और फिर कंटिन्यू कर देना है और फिर यहाँ पर आपको अपना पासवर्ड डाल देना है, उसके बाद कंटिन्यू कर देना है। तो यहाँ पर आपको एक ऑथेंटिकेशन मेल जाएगा आपके मेल के अंदर, उसके बाद आपको वहाँ पर ऑथेंटिकेट करना है और वहाँ से आप डायरेक्ट रेंडर हो जाएंगे OpenAI की API की के पेज के ऊपर, जहाँ से आप सिंपली API की क्रिएट कर सकते हैं और उसके बाद API की को कॉपी करके आपको यहाँ पर पेस्ट कर देना है। उसके बाद आप ये कमांड डायरेक्टली रन कर सकते हैं और फिर यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारे पास कौन-कौन सी ऑप्शंस दिख रही हैं जिसकी मदद से आप इसको यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑप्शंस में model, temperature, top probability, editor, cat, help और फिर असिस्टेंस ऑप्शंस में आपको सेल मिल जाती है जिसकी मदद से आप पूरे लिनक्स का सारा फंक्शंस जान सकते हैं और जितने भी कमांड्स होते हैं उसको भी सीख सकते हैं। उसके बाद आपको डिस्क्राइब सेल मिल जाता है जिसकी मदद से आप क्या कर सकते हैं, अगर कोई कमांड आपको समझ नहीं आ रही है तो हाइफन डी यूज करके उसके बारे में सारी चीजें जान सकते हैं। और जो हाइफन हाइफन कोड है इसकी मदद से आप क्या कर सकते हैं, कोई भी ऐसी कोड जनरेट कर सकते हैं जिसको कि आप हैकिंग में यूज कर सकें। उसके बाद आपको और भी ऑप्शंस मिल जाते हैं जैसे कि चैट, REPL। तो इससे क्या होता है कि आप डायरेक्टली OpenAI से चैट कर सकते हैं और उनसे हेल्प ले सकते हैं। और फिर रोल ऑप्शन में आपको मिलता है role, create role, show role, list role. तो इन सारी चीज़ों को अब हम प्रैक्टिकली देख लेते हैं कैसे इसको यूज कर सकते हैं। तो अभी हम यहाँ पर कमांड डालते हैं S G P T hello.
उसके बाद इंटर कर देते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं OpenAI ने हमारा रिप्लाई दे दिया है, hello how can I assist you today. तो इसके बाद अब हम कुछ ऐसा कमांड डालते हैं जो कि हैकिंग रिलेटेड हो। तो यहाँ पर मैं कमांड डालता हूँ एस जी पी टी, उसके बाद हाइफन हाइफन सेल, और फिर हम यहाँ पर कमांड डालते हैं to scan port and services of कोई भी एक रैंडम यहाँ पर आईपी एड्रेस डाल देते हैं डॉट वन डॉट वन, उसके बाद इंटर कर देते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसने हमें शो कर दिया है एनमैप, जो कि एक स्कैनिंग टूल है, उसका कमांड जिसका यूज करके आप इस आईपी एड्रेस पर स्कैनिंग कर सकते हैं और उसके अंदर जितने भी पोर्ट्स और सर्विसेज रन कर रही है वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पर शो हो जाएगी। और फिर आपको यहाँ पर तीन ऑप्शंस मिलते हैं। ई ऑप्शन की हेल्प लेकर आप डायरेक्टली इस कमांड को यूज कर सकते हैं। डी ऑप्शन चूज करके आप इसको डिस्क्राइब कर सकते हैं कि आखिर ये क्या चीज़ है और कैसे रन करेगी, और फिर ए ऑप्शन चूज करके आप इसको कैंसिल कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर डी कमांड डालते हैं और फिर इंटर करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये इसके जितने भी फंक्शंस है वो सारी चीज़ें यहाँ पर ये शो कर रहा है। तो अभी मैं यहाँ पर आपको हैशकैट का एक कमांड डाल करके दिखाने वाला हूँ। जैसे कि हमारे एक सब्सक्राइबर ने कमेंट सेक्शन में हेल्प मांगा था कि कैसे मैं हैशकैट से पासवर्ड को क्रैक कर सकूँ, तो मैं उसी को यहाँ पर सॉल्व कर देता हूँ। यहाँ पर हम कमांड डालेंगे एस जी पी टी और उसके बाद हाइफन हाइफन सेल और फिर hashcat command for the wifi handshake file, उसके बाद हम इसको इंटर कर देते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमें हैशकैट का कमांड मिल चुका है। यहाँ पर आपको हैशकैट हाइफन एम, उसके बाद जितने टोकन्स देने हैं 2500 दे सकते हैं। उसके बाद हैंडशेक फाइल को डालना है और फिर वर्ड लिस्ट फाइल है जिसके अंदर पासवर्ड है उसको डाल करके इसको रन कर देना है। और रन करने के बाद ये क्या करेगा कि जो पासवर्ड है वो आपको शो कर देगा। तो अभी मैं इसको अवॉइड करता हूँ और फिर हम इस पर हाइफन डी कमांड डाल करके इसको चेक कर लेते हैं कि कमांड किस लिए यूज होता है। तो मैं यहाँ पर कमांड डालूंगा S G P T hyphen D और फिर हम इसी को कॉपी कर लेते हैं और फिर पेस्ट कर देते हैं, इंटर करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं this shell command uses hashcat to crack और W P A W P A two handshake file using a word list. तो इसने इसको डिस्क्राइब कर दिया कि ये कमांड आखिर किस चीज़ के लिए यूज होती है। तो अभी हम कुछ और कमांड्स यूज कर लेते हैं, जैसे कि मैं यहाँ पर कमांड डालूंगा एस जी पी टी और फिर हाइफन हाइफन कोड, और उसके बाद हम यहाँ पर कोई भी एक रैंडम कोड जनरेट करते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर डालता हूँ write a shell script to scan a network, उसके बाद हम इसको इंटर कर देते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे पास एनमैप जो कि स्कैनिंग टूल है उसका कोड आ गया है, जिसकी मदद से आप स्कैन कर सकते हैं। और अभी हम यहाँ पर एक पाइथन का कोड भी जनरेट कर लेते हैं। तो इसके लिए मैं यहाँ पर कमांड डालता हूँ S G P T hyphen hyphen code और उसके बाद यहाँ पर मैं कमांड डालता हूँ write a Python code to generate random I P addresses, उसके बाद हम इसको इंटर कर देते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसने पाइथन का एक कोड दे दिया है जिसकी मदद से आप रैंडम आईपी एड्रेस बना सकते हैं। तो इसको अब हम प्रैक्टिकली देख लेते हैं कि आखिर ये कोड रन होता है या फिर नहीं। तो मैं यहाँ पर केट का यूज करने वाला हूँ, केट डेमो डॉट पाई, उसके बाद इंटर करते हैं। इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ और फिर हम यहाँ पर इसको पेस्ट कर देते हैं, सेव कर देते हैं, टर्मिनल को ओपन करते हैं, न्यू टैब को ओपन करते हैं और यहाँ पर हम कमांड डालते हैं पाइथन डेमो डॉट पाई, उसके बाद इंटर कर देते हैं। फिर इसमें हम यहाँ पर डालते हैं पाइथन डेमो डॉट पाई। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जितनी बार आप ये कमांड डालेंगे उतनी बार अलग-अलग आईपी एड्रेस यहाँ पर शो होगी। तो इसका मतलब ये है कि ये कोड रन हो रहा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये चीज़ कितना खतरनाक हो सकता है और कितना यूजफुल हो सकता है हैकर्स के लिए कि OpenAI की मदद से आप यहाँ पर कोई भी ऐसी हैकिंग कोड जनरेट कर सकते हैं जिसकी मदद से आप हैकिंग परफॉर्म कर सकते हैं। तो अभी मैं इसको कंट्रोल सी प्रेस करके बैक जाता हूँ और फिर हम यहाँ पर एक और कमांड डालते हैं S G P T hyphen hyphen REPL T C, enter करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये रेपल मोड में आ चुका है। तो यहाँ पर अब आप OpenAI से डायरेक्टली इंटरेक्ट कर सकते हैं और इससे कोई भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं। तो यहाँ पर हम एक नॉर्मल सा क्वेश्चन पूछते हैं, what is Nmap, enter करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसने एनमैप को पूरी तरह से डिस्क्राइब कर दिया कि एनमैप क्या चीज़ है और किस चीज़ में यूज होती है। अभी हम यहाँ पर कमांड डालते हैं what is Metasploit, enter करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसने मेटास्प्लॉइट को भी डिस्क्राइब कर दिया है। मेटास्प्लॉइट किस चीज़ में यूज होता है ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर ये शो कर देगा। और यहाँ पर आप कोई भी पासवर्ड भी जनरेट कर सकते हैं जो कि ब्रूट फोर्स अटैक में यूज होता है। यहाँ पर आप सिंपली कमांड डाल सकते हैं write a password containing this, उसके बाद वहाँ पर आप यूजर नेम भी डाल सकते हैं या फिर यूजर का कोई ऐसे डिटेल्स भी डाल सकते हैं जो कि उसके पासवर्ड प्रोबेबल हो सकता है। उसको ये मिक्स करके एक पासवर्ड फाइल बना देगा जिसकी यूज से आप ब्रूट फोर्स अटैक कर सकते हैं। तो अभी मैं इसको कंट्रोल सी इंटर करके इसको अबॉर्ट कर देता हूँ और फिर हम यहाँ पर कमांड डालते हैं S G P T hyphen hyphen REPL cyber guard, उसके बाद कोड इंटर करते हैं। तो यहाँ पर ये फिर से रिपल मोड में आ चुका है। यहाँ पर हमने यहाँ पर हमने कोड कमांड डाला है जिसकी मदद से आप यहाँ पर कोई भी कोड जनरेट करवा सकते हैं। तो मैं यहाँ पर कमांड डालता हूँ write a code to generate random password cracking tool, enter करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसने पाइथन में पासवर्ड क्रैकिंग टूल को रेडी कर दिया है। इसकी मदद से आप किसी का भी पासवर्ड क्रैक कर सकते हैं। सो गाइस ये था हमारा आज के सेशन जिसके अंदर हमने Shell GPT को कैसे यूज करते हैं और ये कितना एडवांस हो सकता है हैकिंग के लिए और इसकी मदद से आप क्या-क्या चीज़ें कर सकते हैं, उन सारी चीज़ों के बारे में हमने इस वीडियो के अंदर डिटेल में जाना। और अब मिलते हैं अगली सेशन में कुछ नया लेकर के। तब तक के लिए stay safe, stay secure, thank you and happy learning.